देश की लोकप्रिय कवित्री डॉक्टर प्रेरणा ठाकरे के काव्य संग्रह स्त्री का प्रेम राग का रविवार को भोपाल स्थित हिंदी भवन के महादेवी सभागार में विमोचन किया गया। प्रदेश की समाज और साहित्य के क्षेत्र में अग्रणी संस्था श्रमश्री के तत्वावधान में आयोजित इस गरिमामयी विमोचन समारोह में प्रख्यात साहित्यकार एवं हिंदी भवन के मंत्री संचालक कैलाश चंद्र पंत मुख्य अतिथि थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ पत्रकार पद्मश्री विजय दत्त श्रीधर ने की। इसके अलावा प्रख्यात सिने अभिनेता श्री राजीव वर्मा, प्रख्यात साहित्यकार एवं भेल के पूर्व महाप्रबंधक विजय जोशी और प्रख्यात साहित्यकार डॉक्टर मोहन शर्मा कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि के रूप में मौजूद थे। ध्यान योग्य बात यह है कि कवयित्री डॉक्टर प्रेरणा ठाकरे का यह चौथा काव्य संग्रह है। इससे पहले इनके तीन कविता संग्रह प्रेरणा के स्वर, अपराजिता और अंजूरी भर प्रकाशित हो चुके हैं। इस काव्य संग्रह में डॉक्टर प्रेरणा ने प्रेम के अतिरेक में स्त्री के विभिन्न स्वरूपों में जो भोगा और अनुभव किया, उसे कविताओं के ज़रिए अभिव्यक्त किया है। काव्य संग्रह में डॉक्टर प्रेरणा के अंतरसार के दर्शन हुए हैं। सत्तानवे पृष्ठीय काव्य संग्रह में कुल सैतालीस कविताएँ हैं। विमोचन समारोह में प्रख्यात साहित्यकार कैलाश चंद्र पंत ने कहा कि डॉक्टर प्रेरणा की कृति स्त्री का प्रेम राग कविता की कसौटी पर एक समर्थ सशक्त कृति है, जिसमें वे स्त्री के विभिन्न स्वरूपों और उसके दर्शन को स्तरीय ढंग से अभिव्यक्त करने में सफल रही। उनके काव्य में निर्वाच्य प्रेम के दर्शन होते हैं। कार्यक्रम के अध्यक्ष पद्मश्री विजय दत्त श्रीधर ने डॉक्टर प्रेरणा को बधाई देते हुए कहा कि काव्य संग्रह स्त्री का प्रेम राग अनूठी कृति है। इसके ज़रिए वे स्त्री के विभिन्न स्वरूपों में अंतस के मनोभावों, पीड़ाओं, संघर्षों और उसके पवित्र प्रेम को अभिव्यक्त करने में सफल रही हैं।
देखिए, सबसे पहले तो मैं सारे शहरवासियों को प्रणाम करते हुए धन्यवाद ज्ञापित करना चाहती हूँ कि उन्हीं के स्नेह, आशीर्वाद और शुभकामनाओं के कारण मेरी पांचवी पुस्तक आकार ले पाई है। इससे पहले मेरी चार पुस्तकें आ चुकी हैं, जिसमें तीन कविता संग्रह हैं और एक कहानी संग्रह है। पांचवी पुस्तक जो कविता संग्रह है, स्त्री का प्रेम राग, उसका हाल ही में भोपाल में हिंदी भवन में विमोचन हुआ है। श्रम श्री संस्था के तत्वाधान में, जिसके अध्यक्ष आदरणीय राम बाबू शर्मा जी हैं। बहुत गरिमामय कार्यक्रम में पुस्तक का विमोचन किया गया, जिसमें भोपाल के सुप्रसिद्ध साहित्यकार श्री कैलाश चंद्र जी पंत साहब और अभिनेता और प्रसिद्ध रंगकर्मी राजीव वर्मा जी साहब और विजय जोशी जी साहब और विजय दत्त श्रीधर जी साहब जो पद्मश्री से सम्मानित हैं। और आवरण पृष्ठ जिन्होंने तैयार किया आदरणीय राज सैनी जी जो भी खुद पद्मश्री सम्मान से सम्मानित हैं श्री मोहन तिवारी जी, सभी लोगों की उपस्थिति रही। और जहाँ तक पुस्तक का संदेश है तो जब तक पुस्तक किसी संदेश से परिपूर्ण नहीं होती है, पुस्तक लिखना सार्थक नहीं होती। जैसे इसके शीर्षक से ही पता चलता है स्त्री का प्रेम राग, तो स्त्री सृजन की भूमिका में होती है। मेरा मानना है कि आदिकाल से मनु और श्रद्धा से लेकर के आज तक जब जब भी सृजन के नए प्रतिमान गढ़े गए तो स्त्री ने हमेशा सृजन की भूमिका निभाई है। लेकिन इस सृजन की भूमिका को निभाते हुए स्त्री कहीं संयोग श्रृंगार से गुजरती है, कहीं वियोग श्रृंगार से गुजरती है। लेकिन दोनों ही परिस्थितियों में स्त्री की आंतरिक दशा अलग-अलग होती है। लेकिन एक बात होती है, वो ये कि स्त्री वियोग में भी, संयोग में भी, पीड़ा हो या सुख हो, धूप हो या छांव हो, स्त्री के आत्मा का एक राग होता है जो हमेशा उसकी आत्मा से बचता हुआ सा सुनाई देता है। जब स्त्री सुख की अनुभूति करती है तो वह राग प्रेममय हो जाता है, सुखमय हो जाता है, और जब वो पीड़ा से गुजरती है, उसके प्रेम को उपेक्षित किया जाता है, तो फिर वो राग दुखमय राग हो जाता है। लेकिन सुख में भी, दुख में भी स्त्री प्रेम का दामन नहीं छोड़ती। बस यही इस कविता में मैंने स्त्री से जुड़े हुए सारे संघर्ष, उसकी पीड़ा और आज के समय में आधुनिक, आधुनिकता के दौड़ में जहाँ हम सफलता के नए पायदान चढ़ रहे हैं, उस परिस्थितियों में भी कभी निर्भया तो कभी हाथरस की बेटियों जैसी जो दुर्घटनाएँ घटित होती हैं और एक स्त्री की आह निकलती है, या ये कह लीजिए कि उसकी स्वतंत्रता में बाधक कहीं पुरुष के नियम, कहीं समाज की फब्तियाँ, या कहीं इस प्रकार के संघर्ष उसे झेलने पड़ते हैं घर से निकलने के बाद हो या घर में रहने के बाद हो, तो तमाम स्त्रियों की उस पीड़ा का, उस आह का, सुख में भी दुख में भी स्त्री के समस्त रागों का मैंने इस पुस्तक स्त्री का प्रेम राग में वर्णन किया है, जो आप सभी पाठकों तक है। और अपेक्षा करती हूँ कि मैंने जिस प्रकार से स्त्री के मनोभावों को मनोवैज्ञानिक तरीके से कविता के माध्यम से संजो कर इस पुस्तक का आकार देने की कोशिश की है, जब आप पढ़ेंगे तो आप खुद ये निर्णय करेंगे कि मैं इसमें कितना सफल हो पाई हूँ। तो मेरी आपसे प्रार्थना है कि इस पुस्तक को आप अवश्य अवश्य पढ़ें, अपने सुझाव प्रेषित करें और मुझे आशीर्वाद दें। देखिए, ये जो पुस्तक है वो मैंने कोरोना काल में लिखी और तब लिखी जब सारी मानव जाति एक अलग ही तरह के मानसिक संत्रास से गुजर रही थी। उस समस्त मानव जाति में स्त्री अपनी भूमिका पर तटस्थ थी, चाहे वो कामकाजी स्त्री हो, वह कामकाज छोड़कर उस समय कोरोना काल में घर बैठी हो, चाहे वो पहले से केवल घरेलू महिला हो, लेकिन हर महिला ने पुरुष के साथ कदम से कदम मिलाकर इस काल से निकलने में पुरुष की सहायता की। और जब उसे घर में बहुत सारी परेशानियाँ, बहुत सारी समस्याएँ, बहुत सारे मनोभावों से गुजरना पड़ा, तो मुझे ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं आपातकाल में स्त्री की मनोदशा पर जो प्रभाव पड़ता है उसे मुझे इस संग्रह के माध्यम से पाठकों तक पहुंचाना चाहिए। जी, मैं इसी के साथ कवयित्री डॉक्टर प्रेरणा ठाकरे आप सबसे प्रार्थना करती हूँ कि इस पुस्तक को अवश्य पढ़ें, अपने सुझाव मुझ तक प्रेषित करें और आशीर्वाद बनाए रखें।